नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरी चैनल civil engineering forum में। आज हम adobe photoshop के 13 tutorial से कंटिन्यू करेंगे और बेसिकली यहाँ पे हम Layer Masks जो है वो टूल सीखेंगे डिटेल में, ये वाला। और फिर फोर्टीन tutorial जो मैं पोस्ट करने वाला हूँ उसमें क्या है कि रियल फोटोग्राफ में हम इसे कैसे अप्लाई करते हैं इसका लाइव एप्लीकेशन हम देखेंगे। फिलहाल इस लेक्चर में हम ये Layer Masks कैसे अप्लाई करते हैं, इसका क्या यूज़ है, ये हमें किस तरह से बेनिफिट करता है, ये सभी चीज़ें देखेंगे। तो बेसिकली अगर हम बात करें तो ये क्या है कि एक इरेजर टूल की तरह है। ये वाला जो इरेजर टूल हमने देखा है, इरेजर टूल इसकी तरह है। देखिए ये, क्योंकि ये बैकग्राउंड हमारा रेड है तो ये रेड हो गया। अगर ये हमारा बैकग्राउंड जो है वो वाइट होता तो ये वाइट हो जाता। अभी इरेजर टूल में क्या था कि अगर हम इस इमेज को सेव कर ले तो क्या होगा कि ये डिस्ट्रक्टिव टूल है, तो इसीलिए इमेज जो है मतलब वैसे की वैसी सेव होगी और फिर हम इसे एडिट नहीं कर पाएंगे। ये डिस्ट्रक्टिव टूल इसे बोलते हैं, इमेज को डिस्ट्रक्ट कर देता है। पर अगर हम ये Layer Mask tool की बात करें तो ये क्या है कि नॉन डिस्ट्रक्टिव टूल है, इससे इमेज जो है वो मतलब कभी भी हम एडिट कर सकते हैं वापस। तो चलिए बिना आपका टाइम वेस्ट किए हम जल्दी से ये टूल जो है कैसे यूज़ होता है वो देखेंगे। यहाँ पे मैंने ये टाइगर की एक इमेज जो है वो ओपन करके रखी है, इसके ऊपर हम ये Layer Mask अप्लाई करेंगे। तो सबसे पहले तो हमें क्या करना है, इस इमेज पे Layer Mask अप्लाई करना है। यहाँ पे हम जो दिखाया है add a mask, इसके ऊपर क्लिक करना है। अभी देखिए हम कौन सी इमेज पे है, ये वाला मास्क पे है फिलहाल। यहाँ पे आप ब्रैकेट देख सकते हैं, ये जो है वो मतलब वाइट कलर वाला जो है वो मास्क है हमारे पास, वाइट कलर का है। और यहाँ पे ये ब्रैकेट आ गया तो हम आ गए हमारे लेयर पे। फिलहाल ये वाइट कलर यानी कि हमारा जो मास्क है वो ट्रांसपेरेंट है। ये कलर एक विंडो की तरह है, जब तक ये वाइट है तब तक क्या है कि एकदम ट्रांसपेरेंट है, और जब ये ब्लैक होगी तो इसका मतलब ये होगा कि ये ओपैक हो गई है, इसके आर पार हम नहीं देख सकते। फिलहाल ये वाइट है तो इसीलिए क्या है कि हम इसके आर पार देख सकते हैं। अभी हमें क्या करना है, एक नया डुप्लीकेट लेयर बना देना है। यहाँ पे गया मैं, इसके ऊपर गया, पर ये डुप्लीकेट लेयर बनाने से पहले क्या है कि हमें ये मास्क जो है वो फिलहाल मिटाना पड़ेगा। अब इसका डुप्लीकेट लेयर बना देंगे, देखिए इस तरह से। कंट्रोल जे भी हम यूज़ कर सकते हैं एज अ टूल। तो एक बार हमने ये यूज़ कर लिया, इसके बाद क्या है कि हमें राइट क्लिक करके या फिर मतलब डायरेक्टली इसके ऊपर क्लिक करके भी हम ये जो है वो मतलब मास्क लगा सकते हैं। अभी जैसा कि मैंने आपको बताया ये जो है वो मतलब मास्क ट्रांसपेरेंट है क्योंकि वाइट है, देखिए एकदम विंडो की तरह है, खुली खिड़की की तरह है, एकदम ट्रांसपेरेंट विंडो। पर अगर ये ब्लैक हो जाए तो देखिए क्या होगा, कंट्रोल बी, कंट्रोल बी से क्या होगा, हमारा ये जो बैकग्राउंड कलर है वो पूरी स्क्रीन पे आ जाएगा। या फिर हम ब्रश से भी अप्लाई कर सकते हैं, पर फिलहाल क्या करूंगा मैं, कंट्रोल बैक स्पेस, देखिए मैंने ये पूरी इमेज जो है वो ब्लैक कर दी।
देखिए मैंने ये क्या किया, ये पूरा मास्क जो है वो मतलब ब्लैक कर दिया, इसके आर पार हम नहीं देख सकते। तो इसका मतलब ये हुआ कि हमें जो इमेज दिख रही है वो ये वाली इमेज है। इस पर तो मास्क लगा हुआ है इसलिए ये लेयर नहीं दिखेगा, पर अगर हम इसे हाइड कर दे देखिए तो क्या होगा, सभी ट्रांसपेरेंट पिक्सल्स दिख रहे हैं। अभी अगर हम यहाँ पे इस मास्क के ऊपर हम वाइट कलर पेंट करना शुरू करें, फॉर एग्जांपल चलिए ब्रश लेकर के शुरू करते हैं। ये ले लिया मैंने वाइट कलर, मास्क पे मैं ड्रॉ कर रहा हूँ, देखिए वाइट कलर। ओके, इसकी साइज़ थोड़ी बड़ी कर देता हूँ मैं। ओके, देखिए क्या होगा, क्योंकि ये फ्लो फाइव परसेंट ही है, मैं फ्लो बढ़ा देता हूँ, हंड्रेड परसेंट कर देता हूँ। देखिए अभी यहाँ पे आप नोटिस कर सकते हैं जो मास्क है उसके ऊपर वाइट कलर होना स्टार्ट हो चुका है। तो इस तरह से हम इसे वापस ला सकते हैं। फिलहाल मैं ये लेयर जो है वो निकाल देता हूँ, ये मैं डिलीट कर देता हूँ। हाइड करने से बेहतर है इसे डिलीट ही कर दे। उसके बाद में हम क्या है कि ऐड कर लेंगे। ओके, जैसे जैसे मैं मास्क पे वाइट कलर करूँगा तो ये ट्रांसपेरेंट होती जाएगी। पर देखिए अगर फिर से मुझे ये कोई भी पोर्शन इरेज करना हो तो मैं उसको ब्लैक कर सकता हूँ। देखिए ये डबल क्लिक किया, ये मैं ब्लैक कलर पे आ गया। ओके, अभी मैं जहाँ पे ब्लैक करूँगा तो क्या होगा, देखिए ये फिर से इरेज हो जाएगा, बैकग्राउंड इरेज हो रहा है। पर फिलहाल आप इतना समझ लीजिए कि ये बैकग्राउंड है वो असल में इरेज नहीं हो रहा है, ये जो है वो मतलब मास्क पे इरेज हो रहा है। इस मास्क को अगर मैं डिसेबल लेयर कर दूँ तो देखिए फिर से हमारा जो ओरिजिनल इमेज है वो तो हमारे पास है ही। तो इसीलिए ये क्या है कि डिस्ट्रक्टिव टूल नहीं है। और इस मास्क को डिसेबल और एनेबल करने के लिए हम शिफ्ट और इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो भी हो जाएगा, या फिर राइट क्लिक करके जो हमने देखा वो भी ऑप्शन अवेलेबल है, इनेबल Layer Masks. होप आप समझ रहे हो। ये वाइट कलर जो है वो मतलब ट्रांसपेरेंसी है और ये ब्लैक कलर जो है वो मतलब ओपेसिटी है, हम इसके आर पार नहीं देख सकते। अगर जहाँ पे ब्लैक कलर है उसके आर पार हम नहीं देख पाएंगे। देखिए यहाँ पे, अगर यहाँ पे मैं ब्लैक कलर करता हूँ चलिए, तो उसके आर पार भी हम नहीं देख पाएंगे। पर अगर यहाँ पे मैं वाइट कलर करता हूँ यहाँ पे, तो उसके आर पार हम देख पाएंगे। देखिए पीछे तो हमारी इमेज जो है वो, और मास्क के पीछे तो हमारी इमेज है ही। अब आप सोच रहे होंगे कि इसका लाइव एप्लीकेशन कैसे होता है, तो वो मैं आपको क्या है कि नेक्स्ट ट्यूटोरियल में डिटेल में सिखाऊंगा। फिलहाल मैं इमेज जो है वो पूरी चलिए वाइट कर देता हूँ, सॉरी ये ब्लैक हो गई, अल्ट्रा बैक स्पेस करूँगा तो ये पूरी वाइट हो जाएगी। ओके, एक बार ये जो मास्क है वो वाइट हो गया तो मैं आपको ये और, और एक चीज़ दिखा देता हूँ। चलिए ब्लैक की बात की तो एकदम ओपैक है, अगर हम चलिए ग्रे लेकर के करें तो क्या होगा। फॉर एग्जांपल चलिए ये ग्रे कलर हमने लिया, अभी देखिए देखिए क्या हो रहा है। पिक्सल्स जो है वो मतलब एकदम ओपैक नहीं हो रहा है, मतलब ट्रांसलूसेंट हम बोल सकते हैं। तो अभी आप समझ सकते हो वाइट में एकदम ट्रांसपेरेंट, ब्लैक में एकदम ओपैक, तो ग्रे में ट्रांसलूसेंट हो गया। तो इस हिसाब से हम दूसरे कलर्स भी अगर सिलेक्ट करें तो सभी में हमें अलग अलग रेशियो मिलेगा ट्रांसपेरेंसी का। देखिए अगर रेड ले लेते हैं तो कुछ नया देखने को मिलेगा लाइक दिस। देखिए फिर चलिए ब्लू ट्राई करते हैं, क्या हो रहा है। देखिए ये एकदम डार्क कलर है तो ब्लैक की तरह इसमें भी मतलब थोड़ा बहुत डार्क तो हो ही जाता है। तो मतलब अगर हम जैसे जब वाइट करेंगे तो ये ट्रांसपेरेंट हो जाएगा, बिना इरेजर के हम इरेज कर रहे हैं। अभी और एक हमारे पास ऑप्शन अवेलेबल है, ये जो हमने ब्लैक एंड वाइट कलर के यूज़ से जो मतलब Layer Masks किया है, उसके अलावा और एक ऑप्शन है, फिलहाल इसे डिलीट कर देता हूँ। ये हमारी ओरिजिनल इमेज आ गई। अभी हम क्या करेंगे, इसको मतलब सिलेक्शन करेंगे। देखिए ये जो हमारे पास सिलेक्शन का ऑप्शन था, मैं क्विक सिलेक्शन वाला मतलब ऑप्शन सिलेक्ट करता हूँ फिलहाल। ये टाइगर को हम सिलेक्ट करते हैं। देखिए इतनी बारीकी से तो मैं सिलेक्ट नहीं कर रहा हूँ क्योंकि ये सिर्फ सिखाने के लिए है। परफेक्ट ट्यूटोरियल अगर आप सीखना चाहते हैं तो वो नेक्स्ट फोर्टीन्थ में इसका एप्लीकेशन डिटेल में आपको सिखा दूंगा। पर ये क्या है कि स्टेप्स दिखा रहा हूँ मैं आपको, ताकि आप क्या है कि ठीक से इसे यूज़ कर पाए। सिर्फ टाइगर को ही मैं सिलेक्ट करना चाहता हूँ। ये सभी मैंने ट्यूटोरियल्स बना दिए हैं सिलेक्शन वाले, तो आप अगर चाहो तो इस प्लेलिस्ट में से इसे भी ढूंढ सकते हो, या फिर डायरेक्टली Civil Engineering Forum में सर्च कर सकते हो आप। Selection tools in civil engineering forum ऐसा लिखो तो भी आपको डायरेक्टली ये जो है वो नज़र आ जाएगा। ये टाइगर सिलेक्ट हो गया है, पर बीच में से ये थोड़ा सिलेक्शन में निकाल रहा हूँ। ओके, ये हमने क्या है कि टाइगर थोड़ा सिलेक्ट कर लिया है। अभी एक शॉर्टकट मैं आपको दिखाऊंगा। आफ्टर सिलेक्शन जैसे ही मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ डायरेक्टली ये हो जाएगा। अब और एक चीज़ जो मैं आपको दिखाना चाहता था वो ये है कि कंट्रोल दबा के आई दबाएंगे तो देखिए क्या होगा। सिलेक्शन यानी कि जो हमारा सिलेक्शन था वो इन्वर्ट हो गया है, और सिलेक्शन के साथ साथ हमारा मास्किंग जो टूल था वो भी इन्वर्ट हो गया है। कंट्रोल आई, कंट्रोल आई, देखिए अभी इसमें अगर हम चेंजेस करना चाहते हैं तो मतलब या फिर इरेज करना चाहते हैं या फिर ऐड करना चाहते हैं तो इसमें कलर के मतलब यूज़ से हम कर सकते हैं। इस पर रखा हमने, अगर जहाँ पे मतलब ब्लैक कलर ऐड करना हो तो ब्लैक से मतलब ये ओपैक हो जाएगा। यहाँ पे देखिए थोड़ा बहुत ब्लैक कलर अगर हम ऐड करते हैं, ये देखिए इतना फिनिशिंग हमें यहाँ पे रिक्वायर्ड नहीं है क्योंकि मैं सिर्फ आपको ये सिखाना चाहता हूँ। बाकी इसके अलावा बहुत से टूल्स अवेलेबल है इस ये चीज़ करने के लिए, इससे भी बढ़िया, पर क्योंकि हम इरेजर नहीं इस्तेमाल करना चाहते इसीलिए ये यूज़ कर रहे हैं। तो चलिए ये इसके लिए हम ओपेक करने के लिए ब्लैक कलर करेंगे। ये ब्लैक कलर सिलेक्ट किया, ये मैंने सिलेक्ट किया ब्रश टूल, ब्रश का साइज़ थोड़ा छोटा किया, इसकी हार्डनेस मैं हंड्रेड परसेंट कर देता हूँ। चलिए हंड्रेड परसेंट ही है, ओके नो प्रॉब्लम।
डायरेक्टली हम ये जो है वो सिलेक्ट कर रहा है। फिर से बता रहा हूँ मैं आपको, अगर वापस जो पुरानी इमेज है वो लाना चाहते हैं तो हम डायरेक्टली इस मास्क को डिलीट कर सकते हैं, वो ला सकते हैं। अगर हमने इरेजर इस्तेमाल किया हो तो ओरिजिनल इमेज हमारी चली गई होती, और यह डिस्ट्रक्टिव टूल है, इसीलिए क्या है कि हम इसे वापस नहीं ला सकते। तो दोस्तों आज के लिए सिर्फ इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको मेरा ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा, और अगर ऐसा है तो इसे लाइक कर दीजिए और मेरी चैनल civil engineering forum को सब्सक्राइब ज़रूर करें। इस ट्यूटोरियल का लाइव एप्लीकेशन देखने के लिए मेरा फोर्टीन ट्यूटोरियल जो है वो उसे ज़रूर देखें। This is all for today, thank you for watching.